हलो एंड वलकम एंड नेक्स नाई नियूज मैं हूँ आपकी होस्ट नैंसी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज ट्रेंडिंग बॉलिवुड में जानते हैं आपकी हम जब भी प्रोग्राम लेकर आते हैं तब हम यहाँ पर बात करते हैं कि भाई वी चाउन में क्या कुछ हो रहा है भाई कौन सी चीजे ट्रेंड कर रही है जहाँ पर वी चाउन में इन दिनों शादियों का सीजन है तो ऐसा लग रहा है कि भाई इन दिनों तो शादी ही ट्रेंड कर रही है जहाँ पर भी श्रेदो खुलासे हुए हैं जो वाके ही शौकिंग है आपको बता दे कि कहा च्वारा है कि अनल कपूर की बात को मान के दिपिका पदुकोन ने रनवीर सिंग से शौकिंग रहा ना तूकि 6 साल से ये दोनों डेट कर रहे थे ये सब भी जानते हैं और हमने आपको कहीं बारी भी बताय है कि 6 सालों से इनकी डेटिंग का सिलसिला चल रहा था तो कहीं न कहीं फैंस को लगा कि भाया 6 साल से इनकी डेटिंग हो रहे थी तो इन्होंने शादी का फैसला लिया मगर आपको बता दे कि 3 साल पहले ही दिपिका पदुकोन फैसला ले चुकी थी कि वो शादी करेंगी तो रन्वीर सिंग से ही इस बात का खुलासा अनिल कपूर अब कर रहे हैं। आप देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट जहां पर आपको बता चलेगा कि आखरकार अनिल कपूर ने क्या कुछ कहा। देखिए ये खास रिपोर्ट। बॉलिवुट की सबसे खुबसूरत जोड़ी कहलाए जाने माले दिपिका और अन्वीर सिंग फाइनली 14 और 15 निवेंबर को इटनी में शादी कर चुके हैं। जहां पर हाली में एक दिसंबर को इनकी मॉंबई के क्रांड आया तो ओटल में क्रांड और शाही रिसेप्शन को देखा गया। तो वही उस रिसेप्शन पार्टी में बॉलिवुट का हर एक सत्तस से शामिल हुआ। देखा गया है कि Bollywood साथ सबसे खुबसूरत कपल तो ये कहलाया जाता है अगर इतना ही नहीं खुबसूरत तो है ही साथी साथ कपल में काफी प्यार भी है रन्मीर सिंग दिपिका पगफोन से इतनी मोहबद करते हैं कि वो उनकी आँखों से चलगता है और डिपिका भी रन्मीर सिंग का इतना खयाल रखती है कि भई साब तोर पर बना चलता है कि व्यार हो तो डिपिका और रन्मीर सिंग जैसा दरसल हाली में अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि इन दोनों ने प्यार के चलते शादी की है तो आप जान के हैरान हो जाएंगे जो खुलासा अभी हुआ है दिरसल उन्होंने टॉक शो में रन्वीर और डिपिका का जिकर किया उन्होंने यानि की अनिल कपूर ने आपको बता दे हालगी में अनिल कबूर ने बताया है कि श्रादी से पहले ही उन्होंने दिपिका को सलहा दे दी थी रनवीर के साथ सिल्म धड़कने दो 2015 की वो शूटिंग कर रही थी दिपिका और रनवीर सिंग से मिलने के लिए वो सेट पर आती थी अनिल ने बताया कि शूटिंग के सर्दिले में जब हम समुद्र के जहाज पर जा रही थे तब दिपिका भी वहाँ पर मौझूद थी उस समय मैंने उरे सला दी कि छोड़ना मत इसको यह लड़का सुभावे है perfect choice है इसे बड़िया लड़का तुमको नहीं मिल सकता इतना ही नहीं अनल कपूर ने कहा कि तीन साल पहले ही उन्होंने दिपिका को यह सला दे दी थी सलहा के बार पूरी ही गंभीरता से उन्होंने इसके बारे में भी सोचा और वो काफी जाता कुछ है कही न कहीं देखा जा रहा है कि अनल कपूर की वज़ा से क्या दिपिका और रन्वीर सिंग निश्पादी कि यह कि तीन साल पहले कि 2015 में अनिल कपूर ने और दिपिका को साफ कह दिया था कि इस लड़के को छोड़ना मत वाकि ही अगर दिपिका पदुकूर्ण के बेस्ट लाइफ पार्टनर का नाम लिया जाए तो वो रन्मीर सिंग है तो सरहां से उन्होंने डेटिंग के पक्त अपनी गर्फ्रेंड क साफ दिया वही अब वो अपनी पतनी का भी उतना साफ दे रहे हैं प्यार बहुत जादा रन्मीर सिंग करते हैं यह हर कोई जानता है वागही कही न कहीं कहा जा रहा है कि भाई क्या अनल के कारण अनिल और दिपिका के वीच में शादी हुई तो आपको बता दे कि ऐसा कु कि अबादी हुई जादी हुई तो इसादी हुई तो इसादी हुई है विानग तो अंच मेंड टे में लादी हुई तो एका कि अवें था нравится तो इसादी हुई है है GalAUL आजन weather और यज wre व... खड़ी और यह लो गाले है अजय ऑर बेह लो आगा अलिए है अजेटेंड़ आगाइटर शॉल प की लागाई में ऐने कैम ऑने में चैनल कैमरा है अजय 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 आम मम म व्लिये दोगे यो है जाजय है जाजय है जो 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 पिएए आप टुट अ बही अ है एकथई करना अग लगा अग अ हुआ है लो जो हुआ हैारो कई के शहं जिसली अबिष्छ अचि देड़े है कि अच्छाइगा जल्दी ले बाग जाएगा जल्दी ले अच्छाइगा बाग जाएगा जल्दी ले आजा बाएगा बाएगा जाएगा जा निकलेगी जोते हमें और अब बना बना इसा अगा कि अगराइगा ऑचर विधा ने ने बराबर एक इंड गराएगा ज़ता सब्सक्राइगा टुशा जब शुछ थाता 84, 95, 84 वेल फ्रेंज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज आपने देखा ट्रेंजिंग बॉलिवूड जहां पर हमने आपको बताया कि आखिरकार अनिल कापूर क्या कह रहे हैं दरअसल दीन साल पहले ही फिल्म के सेट पर अनिल कपूर ने दिपिका पदुकोर को कह दिया था कि अगर तुम अब इस लडगे को छोड़ोगी तो तुम्हारी गलती होगी. अब इस लडगे को तुम बगड़ो क्योंकि ये काफी ज़्दा ही अठ्छे दिल का है. ये कहना भी गलत नहीं होगा कि अनल कपूर की ये बाद जो दिपिका पदुकोन ने मानी वो काफी ही अच्छा काम उन्होंने अपनी जीवन में किया क्योंकि दिपिका पदुकोन को रनवीर सिंग से बहतर पार्टनर मिल ही नहीं सकता जिस हिसाब से दिपिका पदुकोन है उनसे जादा महबत रनवीर सिंग करते हैं तारी देखा गया है कि रनवीर सिंग हर एक छोटी सी छोटी बातों को भी दिपिका की नोट करते हैं और दिपिका का खयाल रखते हैं जहां पर श्रादी हो चुकी है इटली के लेक कॉम्बो में वही इनकी रिसेप्शन पार्टी भी हो चुकी है फैंस को इंतजार है हनीमू का मगर थोड़ा अभी इंतजार करना होगा क्योंकी रनवीर सिंग इन दिनों फिल्म सिंबा की प्रमोशन में विजी है कहा जा है कि जब फिल्म सिंबा की प्रमोशन पूरी हो जाएगी उसके बाद दीप वीर खुपसूरत सी जगा पह जाएगे जहां पर अपने हनीमून क को वो enjoy करेंगे फिलाल आज के इस प्रोक्राम में बस इतना ही पर आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें